Over the edge, feel like I'm floating through the air.
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का welcome एक बार फिर से। और दोस्तों आज इस वीडियो में हम चेक करेंगे बीट एक्सपी की smart watch beatxp vega neo. और दोस्तों इस वॉच में आपको 1.43 इंचेस की सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है, 60 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है एंड ब्लूटूथ कॉलिंग भी दोस्तों आपको इस वॉच में मिल जाती है। एंड दोस्तों इस वॉच में आपको 300 सौ एम एच की बैटरी देखने को मिल जाती है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। एंड दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को आप लाइक कर सकते हो एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो, सब्सक्राइब कर दिया करो। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों ऐसा कुछ बॉक्स आपको देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पर देखिए आपको ऐसा कुछ आपको डिज़ाइन मिल जाता है इस वॉच में। एंड यहाँ पर देखिए आपको 1.43 इंचेस की सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है इस वॉच में। एंड 60 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। एंड यहाँ पर आपको देखिए एडवांस ब्लूटूथ कॉलिंग मिल जाती है। एंड बैक साइड अगर हम देखें तो यहाँ पर देखिए हमारे पास इलेक्ट्रिक ब्लैक कलर है, बट दोस्तों ये वॉच आपको blue colour and silver colour में भी देखने को मिल जाती है। एंड इसमें देखिए आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वाला फीचर मिल जाता है। 200 से भी ज़्यादा यहाँ पर आपको वॉच फेसेस मिल जाते हैं, ऐप के नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे, हेल्थ मॉनिटरिंग वाले फीचर आपको मिल जाते हैं। एंड यहाँ पर आपको इस वॉच में 300 सौ एम एच की लार्ज बैटरी देखने को मिलती है। एंड यहाँ पर आपको देखिए 100 से भी ज़्यादा स्पोर्ट्स मोड मिल जाते हैं इस वॉच में। एंड दोस्तों इस वॉच को आप आईफोन में एंड एंड्रॉयड में दोनों में ही यूज़ कर सकते हो। एंड दोस्तों बॉक्स में अगर हम प्राइसिंग देखें तो देखिए दोस्तों बारह हज़ार रुपये बॉक्स में एम आर पी दे रखा है। बट दोस्तों ये वॉच आपको स्पेशल ऑफर में फ्लिपकार्ट पर देखिए सिर्फ ट्रिपल नाइन की प्राइसिंग में मिल जाएगी। देखिए यही वॉच है। और देखिए यहाँ पे देखिए बीट एक्सपी वेगा नियो, देखिए ट्रिपल नाइन की प्राइसिंग में ये वॉच आप परचेस कर सकते हो फ्लिपकार्ट से। तो चलिए दोस्तों बॉक्स ओपन कर लेते हैं, निकालते हैं इस वॉच को बाहर। तो देखिए दोस्तों ऐसे कुछ बॉक्स पैकेजिंग आपको मिल जाती है। तो दोस्तों वॉच को रखते हैं थोड़ा साइड में। एंड यहाँ पर दोस्तों देखिए आपको ऐसी कुछ मैग्नेटिक चार्जिंग केबल मिल जाती है वॉच को चार्ज करने के लिए। एंड यहाँ पर दोस्तों देखिए आपको काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट्स मिल जाते हैं, स्टिकर्स मिल जाते हैं, वारंटी कार्ड, यूज़र मैनुअल वगैरह। तो चलिए स्टिकर हटा देते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए आपको ऐसा कुछ मेटालिक बक्कल देखने को मिल जाता है इस वॉच में। एंड यहाँ पर देखिए बीट एक्सपी की ब्रांडिंग हो रखी है। एंड दोस्तों देखिए ऐसा कुछ आपको सिलिकॉन सॉफ्ट मटेरियल से बने हुए स्ट्रैप्स मिल जाते हैं। तो इस यहाँ पर स्ट्रैप की क्वालिटी जो है काफ़ी अच्छी मिल जाती है, सिलिकॉन सॉफ्ट मटेरियल से बने हुए स्ट्रैप्स हैं। एंड यहाँ पर देखिए आप स्ट्रैप को ईजिली रिप्लेस कर सकते हो। एंड यहाँ पर देखिए दोस्तों ऐसा कुछ आपको इस वॉच का फ्रेम देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको इस वॉच में प्लास्टिक फ्रेम देखने को मिलता है, इस वॉच में आपको मेटालिक फ्रेम देखने को नहीं मिलता है। एंड यहाँ पर देखिए आपको 1.43 इंचेस की डिस्प्ले मिल जाती है। एंड यहाँ पर देखिए आपको साइडों में 2.5D curve glass देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पे देखिए आपको एक बटन मिल जाता है। एंड इस साइड अगर आप देखोगे तो देखिए यहाँ पर आपको देखिए माइक देखने को मिल जाता है। एंड बैक साइड अगर हम देखें तो यहाँ पे देखिए आपको चार्जिंग पॉइंट्स मिल जाते हैं। एंड यहाँ पे देखिए आपको हार्ट रेट सेंसर और एस पी टू सेंसर देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पर दोस्तों देखिए आपको इस वॉच में स्पीकर मिल जाता है, तो ब्लूटूथ कॉलिंग आपको इस वॉच में मिल जाती है। तो चलिए दोस्तों वॉच को भी हम पावर ऑन कर लेते हैं।
तो देखिए दोस्तों वॉच अभी हमारी पावर ऑन हो चुकी है। तो चलिए दोस्तों वॉच को भी हम अपने स्मार्टफोन से पेयर कर लेते हैं। तो दोस्तों इस वॉच को अपने स्मार्टफोन से पेयर करने के लिए दोस्तों ये ऐप आपने अपने स्मार्टफोन में इंस्टॉल कर लेनी है, बीट एक्सपी फिट। दोस्तों ये आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगी। तो देखिए दोस्तों ये वॉच अभी हमारे स्मार्टफोन से पेयर हो चुकी है। एंड देखिए दोस्तों 72% हमारी वॉच चार्ज है। एंड दोस्तों जैसे ही ये वॉच आपके फ़ोन से पेयर हो जाती है, वॉच में जो डे डेट टाइम है वो ऑटोमेटिकली सेट हो जाता है। एंड यहाँ पर दोस्तों अगर मैं बात करूँ इस वॉच के डिस्प्ले के लेकर, तो दोस्तों इस वॉच में आपको डिस्प्ले की जो क्वालिटी है दोस्तों वो एकदम ही एक्सलेंट लेवल की मिल जाती है। यहाँ पर आपको दोस्तों सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। तो दोस्तों इस वॉच में आपको कलर्स काफ़ी रिच मिल जाते हैं, क्लैरिटी एंड शार्पनेस भी एकदम एक्सलेंट लेवल की मिल जाती है, ब्राइटनेस कंट्रास्ट काफ़ी अच्छा मिल जाता है। तो दोस्तों डिस्प्ले जो है इस वॉच में एकदम ही एक्सीलेंट लेवल की मिल जाती है। डिस्प्ले को लेकर तो इस वॉच में बिल्कुल भी एक परसेंट भी कमी नहीं है। दोस्तों जो कमी लगी मुझे वो यही लगी कि दोस्तों इस वॉच में आपको प्लास्टिक फ्रेम मिलता है, मेटालिक फ्रेम अगर आपको मिल जाता इस वॉच में तो दोस्तों एकदम ही मतलब एक्सीलेंट लेवल की बात हो जाती। बट दोस्तों प्लास्टिक फ्रेम जो है थोड़ा लाइट वेट और एकदम चीप क्वालिटी की फीलिंग देता है। बट फिर भी दोस्तों वॉच की जो बिल्ड क्वालिटी फिनिशिंग है वो आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। एंड दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको इस वॉच में मेन बटन मिल जाता है। तो दोस्तों ये पावर बटन है, इसको दोस्तों आप यूज़ करके वॉच को आप पावर ऑन कर सकते हो, ऑफ कर सकते हो। एंड दोस्तों इसको अगर आप प्रेस करते हो तो देखिए यहाँ पर आपको मेन मेन्यू मिल जाता है। तो दोस्तों मेन मेन्यू में आप एंटर कर सकते हो। एंड दोस्तों इसको यूज़ करके आप देखिए एग्जिट भी कर सकते हो। एंड दोस्तों ये क्राउन जो है देखिए यहाँ पर क्राउन वर्किंग नहीं है, अगर आप इसे घुमाओगे तो यहाँ पर आपको इस वॉच में क्राउन वर्किंग नहीं मिलता है। एंड दोस्तों देखिए अगर आप स्क्रीन को होल्ड करोगे तो देखिए आप यहाँ पर वॉच फेसेस को चेंज कर सकते हो। तो काफ़ी सारे वॉच फेसेस आपको मिल जाते हैं। एंड यहाँ पर दोस्तों देखिए अगर आप ऊपर से नीचे की तरफ स्लाइड करते हो तो देखिए क्विक सेटिंग वाले काफ़ी सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको ये वाला जो आइकन है दोस्तों शो करता है कि वॉच हमारे फ़ोन से कनेक्टेड है या नहीं कनेक्टेड है। एंड यहाँ पे देखिए आप बैटरी देख सकते हो, वॉच कितनी चार्ज है। यहाँ पे देखिए आप डेट देख सकते हो, क्या डेट है क्या डे है। यहाँ पर आपको वेदर की इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। एंड दोस्तों यहाँ से देखिए आप जो वॉच का स्पीकर है वो यहाँ पे देखिए आप अनेबल या डिसेबल कर सकते हो। एंड यहाँ पे देखिए आपको ये वाला ऑप्शन मिल जाता है। तो दोस्तों यहाँ से देखिए आप जो डिस्प्ले है उसे पाँच मिनट के लिए ऑन कर सकते हो। एंड इसके बाद यहाँ पर देखिए आपको अलार्म का ऑप्शन मिल जाता है, तो अलार्म आप सेट कर सकते हो। एंड यहाँ पे आपको ब्राइटनेस का ऑप्शन मिल जाता है। तो दोस्तों एमोलेड डिस्प्ले है तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले में ब्राइटनेस काफ़ी अच्छी मिल जाती है। देखिए मैंने काफ़ी कम ब्राइटनेस कर रखी है, फिर भी दोस्तों आप देख सकते हो डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है। अगर मैं इसे फुल करूँगा तो देखिए दोस्तों डिस्प्ले जो है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे ब्राइट हो चुकी है। तो चलिए इसे कम कर देते हैं। एंड यहाँ पे देखिए आपको क्यू आर कोड मिल जाता है ऐप इंस्टॉल करने के लिए। एंड यहाँ पे देखिए आपको डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन मिल जाता है, इसे आप यूज़ कर सकते हो। एंड यहाँ पे आपको सेटिंग वाला ऑप्शन मिल जाता है। तो दोस्तों सेटिंग में सबसे ऊपर अगर हम देखें तो यहाँ पे देखिए आपको ब्राइटनेस का ऑप्शन मिल जाता है। पासवर्ड देखिए आप लगा सकते हो इस वॉच में। एंड यहाँ पे देखिए डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ पर आपको लैंग्वेज का ऑप्शन मिल जाता है। तो देखिए दोस्तों इस वॉच में आपको देखिए हिंदी लैंग्वेज का भी सपोर्ट मिल जाता है।
एंड यहाँ पे मेन्यू स्टाइल का ऑप्शन मिल जाता है। तो देखिए दोस्तों इस वॉच में आपको डिफरेंट डिफरेंट मेन्यू स्टाइल मिल जाते हैं, one two three four five. तो दोस्तों यहाँ पर आपको फाइव टाइप के डिफरेंट डिफरेंट मेन्यू स्टाइल मिल जाते हैं, वो आगे हम चेक करेंगे। एंड इसके बाद यहाँ पे देखिए आपको सिस्टम मेन्यू मिल जाता है। तो यहाँ से देखिए आप वॉच को पावर ऑफ कर सकते हो, फैक्ट्री रीसेट कर सकते हो, रिबूट कर सकते हो। एंड इसके बाद दोस्तों देखें तो यहाँ पर देखिए आपको स्टैंड बाय डायल वाला ऑप्शन मिल जाता है। एंड यहाँ पे देखिए आपको वेकअप स्क्रीन वाला ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पे देखिए राइज टू वेकअप में यहाँ पर देखिए मैक्सिमम टाइम जो है यहाँ पे आप स्क्रीन ऑन टाइम चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे मैक्सिमम टाइम अगर हम देखें तो देखिए मैक्सिमम टाइम यहाँ पर देखिए आपको ट्वेंटी सेकंड्स तक का मिल जाता है। तो देखिए ट्वेंटी सेकंड्स तक आप देखिए स्क्रीन ऑन टाइम रख सकते हो इस वॉच में। एंड इसके बाद यहाँ पे देखें तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वाला फीचर यहाँ पर आपको मिल जाता है। तो देखिए आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वाला फीचर यहाँ से अनेबल या डिसेबल कर सकते हो। एंड टाइम भी आप सेलेक्ट कर सकते हो, पाँच मिनट, दस मिनट, बीस मिनट। एंड इसके बाद यहाँ पे अबाउट में देखिए आपको सॉफ्टवेयर की इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। एंड दोस्तों अगर आप इस साइड स्लाइड करते हो तो देखिए यहाँ पर आपको हार्ट रेट का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर आपको एक्टिविटी की इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, स्टेप्स, कैलोरीज, डिस्टेंस। एंड यहाँ पे देखिए आपको स्ट्रेस मॉनिटर मिल जाता है। एंड यहाँ पे आपको देखिए एस पी टू का ऑप्शन मिल जाता है। एंड यहाँ पर देखिए आप जो विजिट्स हैं उन्हें ऐड या रिमूव भी कर सकते हो। तो देखिए आप विजिट्स को कस्टमाइज़ भी कर सकते हो इस वॉच में। एंड दोस्तों अगर आप इस साइड स्लाइड करते हो तो देखिए तो भी आपको सारे जो फीचर है वो सेम मिलते हैं। तो आप लेफ्ट या राइट स्लाइड करके फीचर्स को यूज़ कर सकते हो। एंड अगर आप नीचे से ऊपर की तरफ स्लाइड करते हो तो यहाँ पे देखिए आपको सारे नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे, जीमेल, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम वगैरह के, तो वो यहाँ से आप रीड कर सकते हो। एंड दोस्तों इस बटन को आप प्रेस करके देखिए मेन मेन्यू में एंटर कर सकते हो। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए ये फर्स्ट मेन्यू स्टाइल है, देखिए लिस्ट टाइप मेन्यू स्टाइल है। तो चलिए इसे चेंज करके देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट मेन्यू स्टाइल आपको ऐसा मिल जाता है, देखिए एप्पल वॉच जैसा। तो इसके बाद देखें तो देखिए ऐसा कुछ आपको थर्ड मेन्यू स्टाइल मिल जाता है इस वॉच में। एंड देखिए दोस्तों ऐसा कुछ आपको इस वॉच में फोर्थ मेन्यू स्टाइल मिल जाता है। एंड इसके बाद देखें तो देखिए ऐसा कुछ आपको फिफ्थ मेन्यू स्टाइल मिल जाता है इस वॉच में। तो चलिए दोस्तों चेक करते हैं कि मेन मेन्यू में क्या क्या फीचर्स मिलते हैं। तो दोस्तों सबसे ऊपर यहाँ पर देखिए आपको कॉलिंग वाला ऑप्शन मिल जाता है। तो देखिए कॉन्टैक्ट आप सेव कर सकते हो इस वॉच में। यहाँ पर आपको कॉल हिस्ट्री का ऑप्शन मिल जाता है। एंड यहाँ पर देखिए आपको डायलर मिल जाता है। तो दोस्तों यहाँ से देखिए आप कॉल डायल कर सकते हो। एंड इसके बाद यहाँ पे आपको स्पोर्ट्स मोड मिल जाते हैं। तो काफ़ी सारे स्पोर्ट्स मोड आपको इस वॉच में मिल जाते हैं। एंड इसके बाद यहाँ पे देखिए आपको रिकॉर्ड्स का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको सारे जो एक्सरसाइज के रिकॉर्ड्स हैं वो यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। एंड इसके बाद यहाँ पे देखिए आपको डायलर मिल जाता है। तो यहाँ से भी देखिए आप कॉल डायल कर सकते हो, कॉन्टैक्ट आप सेव कर सकते हो, हार्ट रेट का ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाता है। यहाँ पर आपको स्ट्रेस मॉनिटर मिल जाता है, स्लीप मॉनिटरिंग का ऑप्शन आपको मिल जाता है। एंड यहाँ पर देखिए आपको ब्लड प्रेशर वाला ऑप्शन मिल जाता है। एंड यहाँ पर देखिए आपको एस पी टू का ऑप्शन मिल जाता है। एंड यहाँ पे देखिए आपको ब्रीदिंग की एक्सरसाइज करने का ऑप्शन मिल जाता है, नोटिफिकेशन का ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ पर आपको अलार्म का ऑप्शन मिल जाता है। एंड यहाँ पे देखिए आपको म्यूज़िक कंट्रोल का ऑप्शन मिल जाता है। एंड यहाँ पे देखिए आपको वेदर का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर आप वेदर चेक कर सकते हो।
एंड देखिए इसके बाद यहाँ पर आपको देखिए कैमरा कंट्रोल मिल जाता है। एंड यहाँ पर आपको फाइंड फ़ोन का ऑप्शन मिल जाता है। एंड इसके बाद देखिए स्टॉप वॉच का ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ पर आपको टाइमर का ऑप्शन मिल जाता है। एंड यहाँ पे देखिए आपको वर्ल्ड क्लॉक मिल जाती है। एंड इसके बाद दोस्तों देखिए आपको यहाँ पर ए आई वॉइस असिस्टेंट मिल जाता है, तो वॉइस असिस्टेंट भी आप यूज़ कर सकते हो। एंड यहाँ पर देखिए आपको स्टॉक मार्केट वाला ऑप्शन मिल जाता है। एंड यहाँ पर देखिए आपको स्टैंड डायल वाला ऑप्शन मिल जाता है, स्टैंड बाय डायल। एंड यहाँ पर देखिए आपको सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है, तो सेटिंग वाले सारे ऑप्शन वही हैं जो ऑलरेडी हम चेक कर चुके हैं। एंड इसके बाद यहाँ पर देखिए आपको कैलकुलेटर का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आपको थीम का ऑप्शन मिल जाता है। एंड यहाँ पर देखिए आपको एक्टिविटी की इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। एंड इसके बाद यहाँ पर देखिए आपको कैलेंडर का ऑप्शन मिल जाता है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन इस वॉच में देखने को मिल जाते हैं। एंड यहाँ पर दोस्तों अगर मैं यूआई की बात करूँ तो दोस्तों इस वॉच में जो यूआई है वो भी देखिए काफ़ी स्मूथ है, काफ़ी देखिए अच्छे से काम कर रहा है, बिल्कुल भी लैग नहीं है। तो दोस्तों इस वॉच में आपको 60 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है। तो दोस्तों इस वॉच का जो यूआई है वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा स्मूथ देखने को मिल जाता है, बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिव है। तो देखिए दोस्तों ऐसा कुछ लुक आपको मिल जाता है जब आप वेयर करते हो इस वॉच को। और दोस्तों देखने में वॉच काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर गुड लुकिंग लगती है। एंड दोस्तों हाथों में जो उसकी फिटिंग है वो भी आपको काफ़ी कंफर्टेबल मिल जाती है। एंड यहाँ पर अगर आप देखोगे तो देखिए जो वेकअप स्क्रीन वाला फीचर है देखिए काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है, काफ़ी रिस्पॉन्सिव है, देखिए एक बार भी मिस नहीं हो रहा। एंड यहाँ पर दोस्तों जो वॉच है वो भी आपको हाथों में काफ़ी लाइट वेट फील होती है, because यहाँ पर आपको मेटेलिक फ्रेम नहीं मिलता है, प्लास्टिक फ्रेम मिलता है। तो चलिए दोस्तों अब इस वॉच में हम सरफेस का हार्ट रेट रीड करके देखते हैं, देखते हैं कि वो सरफेस का हार्ट रेट दिखाती है नहीं दिखाती है। तो पहले हम हार्ट रेट चेक करते हैं। देखिए यहाँ पर देखिए एरर आ चुका है, दोबारा से एक बार ट्राई करते हैं। तो देखिए दोस्तों दोबारा से एरर आ चुका है, एक बार दोबारा से ट्राई करते हैं। तो देखिए दोस्तों दोबारा से एरर आ चुका है। तो दोस्तों ये काफ़ी अच्छी बात है कि वॉच सरफेस का हार्ट रेट नहीं दिखा रही है। तो चलिए दोस्तों अभी एस पी टू भी चेक करके देख लेते हैं सरफेस का। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर एरर आ चुका है, एक बार दोबारा से ट्राई करते हैं। तो देखिए दोस्तों दोबारा से एरर आ गया, दोबारा से ट्राई करते हैं। तो देखिए दोस्तों दोबारा से एरर आ चुका है। तो दोस्तों ये काफ़ी अच्छी बात है कि ये वॉच सरफेस का हार्ट रेट और एस पी टू नहीं दिखा रही है, ये वॉच आपकी बॉडी को डिटेक्ट करती है। तो चलिए दोस्तों इस वॉच में अभी हम हार्ट रेट चेक करके देखते हैं, देखते हैं कि हार्ट रेट की रीडिंग मेरी इस वॉच में क्या आती है। तो देखिए दोस्तों ये वॉच मेरा हार्ट रेट दिखा रही है, देखिए 98, 96, 94 बीपीएम के आसपास। तो चलिए दोस्तों अभी एस पी टू भी चेक करके देखते हैं इस वॉच में। तो देखिए दोस्तों ये वॉच मेरी बॉडी का एस पी टू लेवल दिखा रही है, देखिए 97%, 99%, 96%। तो बार बार चेंज हो रहा है, देखिए 98% हो गया है। तो दोस्तों इस वॉच में जो आपको हेल्थ सेंसर मिलते हैं वो बहुत ज़्यादा एक्यूरेट नहीं काम कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा एक्यूरेसी आपको इस वॉच में देखने को नहीं मिलती है। तो चलिए दोस्तों अब इस वॉच में हम स्पीकर की क्वालिटी भी चेक कर लेते हैं, देखते हैं कि स्पीकर की क्वालिटी यहाँ पर हमें कैसी मिलती है।
Welcome to Jio. Punjabi ਵਿੱਚ ਜਾਰੀ ਰੱਖਣ ਲਈ ਇੱਕ ਨੱਪੋ। हिंदी में जारी रखने के लिए दबाएं। To continue in English, press 3.
तो यहाँ पर दोस्तों आपको इस वॉच में जो स्पीकर की क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है, काफ़ी लाउड एंड क्लियर स्पीकर आपको इस वॉच में मिल जाता है। एंड दोस्तों यहाँ पर देखिए मोबाइल ऐप में आपको काफ़ी सारे जो वॉच फेसेस हैं वो मिल जाते हैं। तो चलिए एक वॉच फेस सेट कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों ये वॉच फेस अभी हमने सेट किया था इस वॉच में और देखिए सेट हो चुका है और देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है। एंड यहाँ पर दोस्तों देखिए आप इस वॉच में कस्टमाइज वॉच फेस भी सेट कर सकते हो। अगर आपने खुद की फ़ोटो लगानी है एज अ वॉच फेस तो दोस्तों वो भी आप इस वॉच में सेट कर सकते हो। तो दोस्तों ये है बीट एक्सपी की वेगा नियो स्मार्ट वॉच और दोस्तों ये वॉच मुझे काफ़ी पसंद आई। दोस्तों डेफिनेटली इस वॉच को आप परचेज़ कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आप कोई स्मार्ट वॉच परचेज़ करना चाहते हो राउंड डिस्प्ले वाली तो दोस्तों ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहेगा। यहाँ पर दोस्तों आपको दो चीज़ों का ध्यान रखना है। इस वॉच में दोस्तों आपको प्लास्टिक फ्रेम मिलता है, मेटालिक फ्रेम देखने को नहीं मिलता, जिस वजह से दोस्तों ये वॉच आपको थोड़ी लाइट वेट लगेगी। तो हो सकता है कि दोस्तों थोड़ी बहुत आपको चीप क्वालिटी की फीलिंग आए। तो दोस्तों एक चीज़ ये आपने ध्यान रखनी है। दूसरी चीज़ तो दोस्तों आपने ध्यान रखनी है वो ये है कि इस वॉच में आपको कोई भी गेम देखने को नहीं मिलती है। इसके अलावा दोस्तों मुझे इस वॉच में कोई भी कमी नहीं लगी, काफ़ी अच्छी वॉच है, काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, डेफिनेटली इस वॉच को आप परचेज़ कर सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों वीडियो को आप लाइक कर सकते हो एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। एंड दोस्तों मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई चीज़ के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and see you soon.